Class two subject science lecture number ten unit number twelve topic water. Water का इंट्रोडक्शन लेते हैं पहले। वाटर आपको पता है एज़ you know कि अर्थ के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में वाटर मौजूद है। Large part of earth is covered by water ठीक है? अर्थ का जो लार्ज पार्ट है वो पानी के साथ कवर्ड है। यूजेस ऑफ वाटर की बात करें तो हम कहते हैं वाटर के डिफरेंट यूजेस हैं बहुत ज़्यादा, जिनमें से कुछ हैं ड्रिंकिंग, वॉशिंग, क्लीनिंग पर्पसेस के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। Water is vital for life. Water जो है ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। लाइफ जो है विदाउट वाटर एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती। सोर्सेज ऑफ वाटर, वाटर के ज़राए की बात करें कि वाटर के ज़रिए कौन से हैं, सोर्सेज क्या हैं, कहाँ से पानी मिलता है। सी एंड ओशन, समुंदर वगैरह, स्ट्रीम एंड रिवर्स, दरिया नदी वगैरह, लेक्स झील एंड पाउंड्स तालाब वगैरह, ये तमाम क्या हैं, वाटर के सोर्सेज हैं जहाँ से पानी जो है वो मिलता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करें, प्रॉपर्टीज़ की बात करें पानी की, वाटर की, तो वाटर की जो है कोई स्मेल नहीं होती, no taste no colour. These are the properties of water. Water has no taste, smell और कलर। Then अब एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, how many glasses of water do you drink in a day. एक डे के अंदर आपको कितने ग्लास पानी पीना चाहिए। नेक्स्ट अब पार्ट है इनमें क्वेश्चन में, पार्ट वन है इन द समर. पहले बताना है आपने समर में आपको कितना पानी पीना चाहिए गर्मियों में, and then in the winter सर्दियों के बारे में। ऑलमोस्ट ट्वेल्व ग्लासेस समर में, ड्यूरिंग जो है समर गर्मियों के सीज़न में आपको ट्वेल्व ग्लास पानी जो है वो पीना चाहिए, और विंटर में सर्दियों में ऑलमोस्ट तकरीबन सिक्स ग्लासेस, छः ग्लास। नेक्स्ट है आपके पास question number two, list the sources of water. Water के सोर्सेज बताने हैं, ज़रिए बताने हैं जहाँ से आपको वाटर जो है वो मिलता है। तो सबसे पहले आपके पास है sea and ocean, rivers and streams, ponds and lakes. Sea and ocean समुंदर वगैरह से, रिवर्स एंड स्ट्रीम्स, रिवर कहते हैं दरिया को, स्ट्रीम्स नदियाँ वगैरह, पाउंड्स तालाब एंड लेक्स झील वगैरह से जो है पानी हासिल किया जा सकता है। ये सोर्सेज हैं वाटर के। नेक्स्ट है question number three, which water is drinkable. कौन सा पानी जो है पीने के काबिल होता है। तो ऐसा पानी जिस जो प्योर हो, जिसके अंदर प्योरिटी हो, प्योर पानी की क्या खसूसियात होती हैं, no smell no colour no taste. तो ऐसा पानी जो है वो पीने के काबिल होता है। The water which have no smell colour and taste. Question number four, which water is not drinkable. कौन सा पानी जो है पीने के काबिल नहीं होता।
तो ऐसा वाटर जो पोल्यूटेड हो, पोल्यूटेड मीन कि उसके अंदर पोल्यूशन हो, पोल्यूशंस के मतलब डिफरेंट मेटल्स मौजूद हों जिसको पीने की वजह से आपको डिजीज़ वगैरह हो सकती हैं, गंदा पानी, ठीक है, polluted water is not drinkable, पीने के काबिल नहीं होता। कैसे पता चलेगा कि जो वाटर है वो पोल्यूटेड है? तो वाटर की जो अपनी प्रॉपर्टीज़ हैं वो क्या हैं कि उसकी ना कोई स्मेल है, ना कलर है, ना टेस्ट है। अगर पानी के अंदर स्मेल है, कलर है, टेस्ट है, इट्स मीन कि वाटर प्योर नहीं है, उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ हैं, तो ऐसा पानी जो है वो पीने के काबिल नहीं होता, नॉट ड्रिंकेबल। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके पास, why is water from same sources is not drinkable. कुछ रिसोर्सेज से जो पानी है वो ड्रिंकेबल नहीं होता, सम रिसोर्सेज, ठीक है। Why water is from some resources is not drinkable because it is salty and polluted, क्योंकि वो साल्टी नमकीन बहुत ज़्यादा उसके अंदर मिनरल्स होते हैं और पोल्यूटेड के उसके अंदर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, तो इसलिए पानी जो है कुछ रिसोर्सेज से पीने वाला नहीं होता। लाइक अगर हम सी वाटर की बात करें, ठीक है, समुंदर का जो पानी है तो वो ड्रिंकेबल नहीं है बिकॉज वो बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास, write any three ways in which you can save water. तीन वेज बताएं जिनके ज़रिए आप पानी को सेव कर सकते हैं। बाय फॉलोइंग वेज, इन वेज के थ्रू आप पानी को सेव कर सकते हैं। Number one is turning off a tap, नलका जो है, टूटी जो है उसको आप बंद कर दें यूज़ करने के बाद, ठीक है। जब आप वाटर यूज़ कर लें तो टैप को क्या करें, टर्न ऑफ कर दें, खुला नहीं छोड़ना, इसकी वजह से पानी ज़ाया होता है। टेक शॉर्टर शावर, ठीक है, नहाने के लिए जब जाएं तो शावर शॉर्ट लें, मींस के पानी जो है वो कम से कम इस्तेमाल करें, ज़्यादा पानी वेस्ट ना करें। रीयूज़ वाटर, वाटर को रीयूज़ करें। अब रीयूज़ कैसे करते हैं पानी को? अब फॉर एग्जांपल आप घर में वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह को वॉश करते हैं, धोते हैं, तो जो पानी है वो आप सिंक में ऐसे ही फेंक देते हैं या इस तरह से ही बहा देते हैं, तो उनको आप क्या करें, उस वाटर को, वो वाटर आप प्लांट्स वगैरह को दे दें, ठीक है, पौधों को पानी दे दें, तो वाटर का रीयूज़ हो जाएगा। तो इस तरह से वाटर की जो वेस्टेज है उससे बचा जा सकता है। नेक्स्ट है question number seven, write any four reasons why water is not is important for us. चार रीजंस बतानी है आपने, फोर वजूहात बतानी है कि पानी जो है वो क्यों अहम है। पानी के डिफरेंट यूजेस हैं जिसकी वजह से वाटर की जो इम्पोर्टेंट है वो बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले तो यह है कि पानी के बगैर लाइफ एग्जिस्ट ही नहीं करती। लाइफ को एग्जिस्ट करने के लिए वाटर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अदर यूजेस हैं वाटर के, दीज आर ड्रिंकिंग, पीने के लिए, वॉशिंग, धोने वगैरह के लिए, कपड़े धोने के लिए और अदर चीज़ों को वॉश करने के लिए वाटर यूज़ किया जाता है। क्लीनिंग, सफाई करने के लिए, लाइफ, लाइफ के लिए जो वाटर है बहुत ज़्यादा अहम है। लाइफ जो है, life can not exist without water, water के बगैर लाइफ एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती। तो ये आज का आपका टॉपिक था लेक्चर, होप सो कि आपको ये क्लियर हो गया होगा।